दोस्तों CTET में एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ट्रेंड करता है और ये क्वेश्चन में आप लोग बहुत ज़्यादा फंसते हैं। चलिए वो देखिए क्वेश्चन कौन सा है। देखिए ये क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछा जा रहा है कि भैया भाषा अर्जन की अवस्थाएं कौन सी है या अवस्थाओं का सही क्रम कौन सा है। तो देखिए चार ऑप्शंस आपके पास उपलब्ध है। अगर भाषा अर्जन का सही क्रम आप बता पाएंगे तो पेपर वन हो या पेपर टू हो, इसमें आपको एक नंबर मिलना निश्चित है। चलिए अगर आप थिंक करेंगे, आपने याद भी कर लिया होगा तो हो सकता है कि आप किसी कारण बस भूल जाएं। देखिए मैं आज आपको समझाता हूं एक डिटेल में इसे, ताकि आप इसे हमेशा याद रखें। अब देखिए ये क्वेश्चन को हम बाद में सॉल्व करेंगे, पहले हम इसे समझते हैं। देखिए भाषा अगर अर्जन करने की बात होती है तो यहाँ जब बच्चे का जन्म होता है और जन्म के पश्चात बच्चा एक एनवायरनमेंट से किस तरह से अपनी भाषा को सीखता है, उसे आप कहते हैं भाषा अर्जन करने का क्रम। हम इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि बच्चे ने अपनी जो मातृभाषा जन्म के बाद किस तरीके से सीखी है, उसे भी आप कह सकते हैं कि ये भाषा अर्जन करने का क्रम है। अब देखिए ये क्रम जो होता है, कई बार आपको पांच चरण दिए जाते हैं, कई बार आपको ऐसा होता है कि छह चरण दिए जाते हैं। ध्यान दीजिएगा इस चीज में। तो आज मैं उन्हीं छह चरणों के ऊपर बात करूंगा। देखिए पहला जो चरण होता है उसे आप कहते हैं कूइंग और हिंदी में कहते हैं कूकना। कूकना या इसे कहा जाता है कूइंग। क्या कहा जाता है भैया? कूइंग कहा जाता है। अब देखिए कूइंग क्या होता है, किसी एक प्रकार की ध्वनियां होती है जो बच्चा निकालना स्टार्ट करता है। जैसे कई बार ऐसा होता है कि बच्चा अधिकतर जो होता है इसमें मुंह की ध्वनि निकालता है। किसकी? मुंह की। मुंह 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 मुंह, इस तरह की ध्वनियां क्या होता है बच्चा निकालता है, जिसे कहते हैं कूकना या कूइंग। कूइंग में क्या हो रहा है, बच्चा एक प्रकार की ध्वनि निकाल रहा है और उस ध्वनि को जब बच्चा स्टार्टिंग में करता है तो लगभग बच्चा जैसे कि चार से छह माह का है तब इस तरह की ध्वनि निकालना स्टार्ट कर देता है। अब वो ध्वनि बहुत प्रकार की होती है, याद रखिएगा। तो इस तरह की जब ध्वनियां बच्चा निकालेगा उसे क्या कहेंगे, कूइंग कहेंगे। दूसरे नंबर में आता है आपका बबलाना या जिसे आप बैबलिंग भी कहते हैं। अब बबलाने में क्या होता है, बच्चा क्या करता है यहाँ पर एक ही शब्द को ना बार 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 रिपीट करता है। जैसे कि मान लेते हैं उन्होंने करा कि की, तो वो बार बार करेगा की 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 की, इसे कहते हैं बबलाना। या जैसे कह रहा है कि माँ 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 दा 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 चा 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 ना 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 वाह वाह वाह, इस तरीके से क्या है ये रुक नहीं, रुकेगा नहीं, ये एक बार नहीं बोल सकता, दा नहीं बोल सकता यहाँ पे, है ना। अगर दा बोल रहा दा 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 दा, इस तरीके से करेगा तो इसे कहते हैं भैया बबलाना या बैबलिंग। तीसरे नंबर में आता है एक शब्द का उच्चारण। अब एक शब्द के उच्चारण में क्या होता है, एक शब्द का उच्चारण करेगा या एक अक्षर का उच्चारण करेगा जिसमें भैया वो क्या करेगा, एक ही बार एक शब्द को बोलेगा। जैसे कि वो बोलेगा माँ, है ना। जब माँ बोलेगा तो भैया बार बार माँ नहीं बोलेगा, एक ही बार माँ बोलेगा, बात खत्म हो जाएगी, ठीक है। जैसे दा बोलेगा तो एक ही बार दा बोलेगा, चा बोलेगा तो एक ही बार चा बोलेगा, ठीक है। तो इस तरह का एक शब्द उच्चारण बच्चा करने लग जाता है जिसमें माँ, दा, चा या इस तरह के शब्द बच्चा इस्तेमाल करता है, उसे आप एक शब्द उच्चारण कहते हैं। जैसे देखिए बबलाना और इसमें क्या अंतर है। जैसे बबलाने में अगर वो दा का इस्तेमाल कर रहा है तो बबलाने में दा कई बार बोल रहा है, दा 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 दा, इस तरीके से बोलेगा बबलाने में। पर एक शब्द उच्चारण की जब बात आएगी तो दा बोलेगा तो केवल एक ही बार बोलेगा दा और या माँ, है ना। तो ये दोनों में ये अंतर है। इसके बाद आता है टेलीग्राफिक स्पीच। अब टेलीग्राफिक इसकी स्पीच कई लोगों को ऐसा लगता है कि यार ये क्या खत वाली है या लेटर वाली है या फोन में बात करने वाली है, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए टेलीग्राफिक स्पीच में क्या होता है, ये कुछ बड़े शब्दों के लिए कुछ छोटे शब्द बना लेता है जिसका कोई अर्थ नहीं होता है। जैसे कि मान लेते हैं चिड़िया है, तो ये चिड़िया को क्या कहेगा आपको पता है, चूचू है। क्या कहेगा, चूचू है, चिड़िया को चूचू। अब जैसे कुत्ता है तो वही कुत्ता को कहेगा कि ये तूतू है, कुत्ता को क्या कहेगा, ये तूतू है। जैसे पानी है तो पानी को कहेगा कि मम्मा है, मम है, सॉरी मम है, मम्मा नहीं मम है। तो इस तरह के जो शब्द बच्चा बनाएगा कुछ बड़े शब्दों के लिए कुछ अपने अकॉर्डिंग छोटे शब्द बना लेता है, जैसे चिड़िया के लिए चू, कुत्ते के लिए तू, तो इसे कहते हैं भैया टेलीग्राफिक स्पीच। क्या कहते हैं, टेलीग्राफिक स्पीच कहते हैं। चारों समझ में आ गए होंगे। अब पांचवें में आते हैं जहां लिखा है दो शब्दों का उच्चारण। अब यहाँ बच्चा दो शब्द का इस्तेमाल करने लग जाता है, जैसे कि बच्चे को बोलना है दादा तो पूरा दादा बोलेगा वो, ठीक है। जैसे बच्चे को बोलना है मामा तो मामा बोलेगा, चाचा बोलना है या जो भी बोलना है, दो शब्दों का उच्चारण बच्चा यहाँ से अच्छे से करने लग जाएगा। अब हम आते हैं बुनियादी वयस्क वाक्य संरचना या जिसे कहते हैं तारशैली वाक्य। तारशैली वाक्य में क्या होता है, जैसे हम लोग बात कर रहे हैं लगभग उस तरह की बात बच्चा करने लग जाता है, कुछ वाक्य कुछ सेंटेंस को एक साथ मिलाकर बोलने लग जाता है या वयस्कों की तरह बात करने लग जाता है। तो ऐसा होता है चार वर्ष के बाद। तो यहाँ देखिए क्या होता है, ये बुनियादी वयस्क वाक्य संरचना या तार शैली वाक्य कहा जाता है। तो ये चीजें किसको स्पष्ट नहीं है आप ये बताइए। पेपर वन पेपर टू दोनों के लिए काम आएगा, बीएड वाले बच्चे देख रहे हैं, बिहार वाले बच्चे देख रहे हैं उनको भी काम आएगा, या किसी भी एग्जामिनेशन के लिए देख रहे हैं, डेफिनेटली ये भाषा अर्जन करने का जो क्रम मैं आपको बता रहा हूँ ये डेफिनेटली आपको काम आने वाला है। चलिए क्वेश्चन में आते हैं। अब देखिए क्वेश्चन आपके सामने आ गया। अब देखिए क्वेश्चन में मैंने आपको क्या समझाया था, अभी कुछ देर पहले ही मैं आपको समझा रहा था क्वेश्चन में कि सबसे पहले बच्चा कूइंग करेगा। कूइंग का मतलब क्या था, यहाँ पे कोई ध्वनि निकालेगा, जैसे मुंह है तो इस तरह की ध्वनि निकालना क्या होता है, कूइंग होता है।
दूसरे नंबर में बच्चा बबलाना स्टार्ट करेगा, जैसे एक ही शब्द को बार बार रिपीट करेगा, जैसे की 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 की, नी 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 नी, तो ये हो गया भैया बबलाना दूसरे नंबर में। तीसरे नंबर में आता है एक शब्द का उच्चारण, जैसे कि बच्चा यहाँ पर क्या करेगा, दा या माँ, इस तरह के शब्द का इस्तेमाल करेगा। टेलीग्राफिक स्पीच आती है उसके बाद, जिसमें बच्चा क्या करेगा भैया, यहाँ पर बड़े शब्दों के लिए कुछ छोटे शब्द बना लेता है, संक्षिप्त कर लेता है, जैसे कि चिड़िया के लिए चूचू, कुत्ते के लिए तू तू आदि। अब इसके बाद दो शब्द आते हैं जहां बच्चा दो शब्दों को मिलाकर बोलने लग जाता है पांचवें नंबर में, जिसे आप लोग कहते हैं दादा, मामा, चाचा, नाना, ऐसे शब्द बोलेगा बच्चा दो शब्दीय में। अब इसके बाद आता है वयस्क वाक्य संरचना, या आप कह सकते हैं तार शैली वाक्य। ये तार शैली जो वाक्य होते हैं ये वयस्कों के जैसे बच्चा बात करने लग जाता है। तो मेरे हिसाब से यार आपको स्पष्ट हो गया होगा कि भाषा अर्जन करने का क्या क्रम है। अगर वीडियो समझ में आया है तो डेफिनेटली आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर इसी तरीके के कि आपको कोई कोर्सेज देखने हैं तो आप हमारे ऐप educationforyou में विजिट कर सकते हैं और वहाँ बहुत ही नॉमिनल प्राइजेस में ये सारे कोर्सेज आप लोग देख सकते हैं। जैसे ही आप लोग educationforyou सर्च करेंगे, जैसे ही आप लोग educationforyou सर्च करेंगे या आप लोग प्ले स्टोर से ऐप को डाउनलोड करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है, इस तरह के कोर्सेज दिखाई देंगे। CTET के लिए मॉक टेस्ट है, 80 मॉक टेस्ट मिल रहे हैं 99 रुपीज़ के। बिहार शिक्षक भर्ती का कोर्स है, पेपर टू का मॉक टेस्ट 49 रुपीज़ का है। बाल विकास का पूरा कोर्स है 199 रुपीज़ का, और मॉक टेस्ट एक है मात्र उनतीस रुपये का है भैया, और एक NCERT का दिख रहा है आपको 99 रुपीज़ का, और ये CTET previous year एक सौ पचास रुपये में मिल जाएंगे। और संस्कृत का नोट्स मिल रहा है 199 का। तो सारे नोट्स उपलब्ध है हमारे ऐप educationforyou में, डाउनलोड करें, उसी से ले, और जैसे ही आप पेमेंट करेंगे ऐप में ऑटोमेटिकली आपको वो नोट्स का एक्सेस मिल जाता है। तो फिलहाल आज के लिए इतने ही, मुलाकात होगी आपसे एक अगले सेशन में। क्या टॉपिक में आप वीडियो बनवाना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिख कर जाएं। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.